पेड़ की डाल पर बैठा पक्षी कभी भी टहनी टूटने से नहीं डरता, क्योंकि उसे टहनी पर नहीं बल्कि अपने पंखों पर भरोसा होता है। अपने साहस को हमेशा सूर्य की तरह उज्जवल रखें, पूरी दुनिया आपके पीछे रहेगी। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और मकर राशि में 11 अक्टूबर 2021 से मार्गी हो रहे शनिदेव के इस विशेष एपिसोड में। और यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है और सिर्फ मार्गी शनि के प्रभाव पर ही निर्भर है। शनि की इस चाल में आए परिवर्तन से आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यही जानना इस एपिसोड का उद्देश्य है। आपने यह कहावत तो सुनी होगी कि शनि ही हरता और शनि ही भरता, अर्थात शनि ही सब कुछ छीनने वाला है और शनि ही सब कुछ देने वाला भी है। हमारे समाज में शनि देव की जो छवि है वो बहुत ही कष्टप्रद देवता के रूप में है। लोग यही समझते हैं कि भगवान शनि की दृष्टि पड़ने पर जातक अत्यंत पीड़ा भुगतता है, उसका जीवन नरक के समान तबाह हो जाता है। भगवान शनि केवल दंड ही देते हैं, उनकी दृष्टि महाविनाशकारी, अति भयंकर और काल के समान है, परंतु यह पूरा सच नहीं है। अरे शनि तो बहुत कृपालु है, वह अतिशीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता भी है, वे किसी का बुरा नहीं करते, वे तो केवल प्राणी को उसके किए गए कर्मों का दंड देते हैं। जब वे प्रसन्न होते हैं तो प्राणी का जीवन पृथ्वी पर भी स्वर्ग के समान बना देते हैं। यह हमारी ही गलती है, हम केवल उनको दुख में ही याद करते हैं, केवल उसी समय याद करते हैं जब हम शनि की साढ़े साती या ढैया या कंटक शनि या शनि की प्रतिकूल दशा में गुजर रहे होते हैं। हम यदि शनि देव को सामान्य दिनों में भी श्रद्धा और भक्ति भाव से याद करें तो निश्चय ही हम पर प्रसन्न होकर के हमारा कल्याण करेंगे। समाज के अलग-अलग वर्गों पर उनकी अलग-अलग प्रकार से कृपा बनी रहती है। आइए देखते हैं कि मार्गी शनिदेव आपको क्या प्रदान करने वाले हैं, क्या देने वाले हैं। शनि 23 मई 2021 से लगा करके 11 अक्टूबर 2021 तक अर्थात 140 दिन तक वक्री रहेंगे, वक्री हैं। शनि का वक्री होना जिम्मेदारियां और काम के बोझ के साथ में कठिन अवधि को दर्शाता है, लेकिन यह आपके कौशल को, आपकी काबिलियत को, आपके हुनर को और अधिक निखारने, यथार्थवादी और प्रैक्टिकल बनाने में मदद भी करता है। शनि न्याय के देवता है, अतः आपके कर्मों के अनुसार राजा और रंक बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ते। वक्री अवस्था में शनि अधिकांश राशियों को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहे थे। इस प्रभाव के कारण आपके कामों में अड़चने, हर काम का लंबा खिंच जाना, ऑब्स्टिकल्स बराबर आना, लेग पुलिंग, आपको टारगेट बनाया जाना, ये सब कुछ आप देख रहे थे। 11 अक्टूबर 2021 को शनि ग्रह के मार्गी हो जाने से अधिकांश राशियों के लिए बंद दरवाजे खुलते नजर आएंगे। आइए जानते हैं कि शनि की बदली चाल से आपकी किस्मत क्या करवट ले रही है। 11 अक्टूबर 2021 को शनि मकर राशि में मार्गी हो रहे हैं, ये मैंने आपको बताया है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अर्थात आपके लिए मार्गी शनि तीसरी दृष्टि से पंचम भाव को, शिक्षा और संतान भाव को, सातवीं दृष्टि से भाग्य भाव को तथा दसवीं दृष्टि से द्वादश भाव को, नाश भाव को, एक्सप्रेसिव भाव पर दृष्टिपात करके प्रभावित करेंगे। शनि का यह मार्गी होना आपके लिए विशेष महत्वपूर्ण और लाभदायक होगा।
हेल्थ, पराक्रम और सुख में वृद्धि होगी। भाई बहनों से जो वैमनस्य से बना हुआ था उसमें से कुछ राहत मिलेगी। आयु में और पैतृक संपत्ति में वृद्धि होने वाली है। आप में से जिन लोगों का पराक्रम, जिन लोगों की गुडविल, जिन लोगों की स्टेट स्टेटस या स्ट्रेंथ आपको कमजोर स्थिति में थी, शनि के मार्गी होते ही पराक्रम में भारी वृद्धि होगी, जिससे आपके कैरियर, बिजनेस, आपके परफॉर्मेंस में भी सरप्राइजली बहुत चेंजेस देखने को मिलेंगे। छोटे भाई बहनों से विवाद अब सुलझ जाएंगे। जॉब वाले अपने सीनियर्स की नजरों में आने से तरक्की के रास्ते खुलते दिखाई देंगे। जो विवाहित जातक लंबे समय से संतान प्राप्ति का इंतजार कर रहे हैं, उन्हें मार्गी शनिदेव संतान संबंधित इच्छा पूरी करने वाले हैं। हालांकि जो अविवाहित जातक है उनके रोमांटिक जीवन में हो सकता है उतार चढ़ाव का सामना करना पड़े। आइए अब बात करें शनि की दृष्टियों की। सभी ग्रहों के समान शनि को सातवीं दृष्टि से मिली हुई है, लेकिन शनि को दो विशेष दृष्टियां प्राप्त है। जहां पर शनि गोचर में स्थित होते हैं या आपकी जन्म कुंडली जहां पर भी है, वहां से तीसरी दृष्टि से, सातवीं दृष्टि से और दसवीं दृष्टि से भी वो देख सकते हैं या उनका दृष्टिपात होता है राशियों पर। तो ऐसी स्थिति में तीनों जो दृष्टियों का मैं फल आपको अलग अलग बतला रहा हूं। सबसे पहले बात करेंगे शनि की तीसरी दृष्टि की। पंचम भाव पर शनि की तृतीय दृष्टि मीन राशि अर्थात शत्रु ग्रह बृहस्पति के भाव पर रहेगी, लेकिन बृहस्पति त्रिकोण के अधिपति भी हैं, अतः शुभ फल प्राप्त होंगे। यह स्थिति आपको संतान, विद्या और बुद्धि के क्षेत्र में उन्नति दिलवाएगी। इस समय काल में हर कार्य में सफलता मिलने के साथ ही साथ फाइनेंशियली और जॉब वाइज या आपके बिजनेस में इंप्रूवमेंट भी आएगा। जो आपके एनिमीज थे, कॉम्पिटिटर्स थे, आपके विरोधी थे, शत्रु थे, उन पर भी आप कंट्रोल स्थापित कर लेंगे। घर में मांगलिक कार्य होंगे और यदि आप अविवाहित हैं तो विवाह बंधन में बंधने के योग बनेंगे, शादी फिक्स हो सकती है। और विवाहित हैं तो संतान की कामना या आपकी प्लानिंग अच्छी हो सकती है या कामना पूरी हो सकती है। आइए अब बात करें शनि की सातवीं दृष्टि की। भाग्य भाव पर नाइन्थ हाउस पर मार्गी शनि की सप्तम दृष्टि कर्क राशि अर्थात शत्रु चंद्रमा के भाव पर होगी। ज्योतिष के एक सिद्धांत के अनुसार शनि या चंद्रमा कोई भी त्रिकोण के अधिपति हो तो शनि की साढ़े साती, शनि की ढैया या कोई भी शनि की स्थिति हो, वहां शुभ फल ही मिलते हैं और यहाँ चंद्रमा त्रिकोण के अधिपति है, इसलिए शुभ फल प्राप्त होंगे। आपके भाग्य तथा धर्म में वृद्धि होगी। बहुत ही ज्यादा मेहनत का फल आपको मिलेगा ही, भाग्य का पूरा पूरा साथ भी आपको मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में जो भाग्य के भरोसे नहीं है उनको तो ज्यादा फायदा मिलेगा। शत्रुओं पर आपका कंट्रोल स्थापित होगा और भूमि, भवन, वाहन इसके लिए भी बहुत सही समय और जो इस चीज के लिए फाइट कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं, उनको वो चीज हासिल हो सकती है। इस समय आप सफलता पर सफलता पाते चले जाएंगे। आइए अब बात करें शनि की दसवीं दृष्टि की।
द्वादश भाव पर, एक्सपेंसेस भाव पर, खर्च भाव पर margi Shani की दसम दृष्टि तुला राशि अर्थात मित्र शुक्र के भाव पर होगी, इसलिए आपका खर्च अधिक होगा। लेकिन बाहरी संपर्क से, आउटसाइड रिसोर्सेज से आप लाभ भी बराबर कमाएंगे या इनकम जनरेट करते रहेंगे, रिसोर्स से डेवलप करते रहेंगे। आपका अधिकार क्षेत्र बढ़ेगा, वर्चस्व बढ़ेगा और कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसले लेकर के आप एग्रीमेंट करेंगे और बहुत शानदार ढंग से सफलता पाएंगे। जो चैलेंजेस है वो आप एक्सेप्ट करेंगे, चारों ओर से सफलता और आपको प्रसन्नता मिलेगी, अर्थात आपकी चारों ओर से खुशी, सक्सेस, उन्नति, प्रगति निरंतर होती रहेगी। और जो जॉब करने वाले लोग हैं वो हायर पोस्ट पर अधिकार प्राप्त करेंगे। जमीन जायदाद के लिए जो लोग ट्राई कर रहे हैं उनको जमीन जायदाद प्राप्त होगी या उसमें वृद्धि होगी। आपके लिए सलाह यही देना चाहता हूं कि आप फालतू के खर्चों से बचने का प्रयास करें, दिखावा नहीं करें। आइए अब बात करें उपायों की। आप वृश्चिक राशि वाले जातकों को शनि के दान और उपाय जरूर करने चाहिए। तो शनि के दान में आपको काले उड़द की दाल, सरसों का तेल, लोहा, काला कपड़ा, काले तिल, चमड़े से बनी कोई भी वस्तु, इन सभी का शनिवार को सूर्योदय से एक घंटे के भीतर भीतर दान करें ताकि शनि के अशुभ फलों में कमी आए। जो भी आपकी उपलब्धता है, जो भी आप अफोर्ड कर पाएं, वो इन सामान में से जो आपको मिल जाए उसका दान करें। एक और उपाय, शनिवार को प्रातः सवा किलो आटे में थोड़े से तिल डाल करके उन पचास पूरियां आपको तिल के तेल में पकानी है, न एक पूरी कम न एक भी ज़्यादा। तो आपको सबसे पहले जो आटा गूंथते हैं उसके बाद में लोहे बना करके गिन लेना है। जो पूरियां पकाने के बाद जो तेल शेष बच जाता है उसमें ही बैंगन या काले चने की सब्जी बनानी है स्वाद के अनुसार। अब सात सात पूरी के सात पैकेट बना करके जो जरूरतमंद हैं, अपंग लोग हैं, उनको बांटना है। एक और उपाय कि कांसे की कटोरी में आप तेल भर करके उसमें अपना प्रतिबिंब देख करके, अपनी छाएं देख करके वो तेल का दान करें। और यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वो कटोरी भी उसके साथ में दान कर दें, चाहे वो कांसे की हो या स्टील की हो। शनिवार को वट वृक्ष या पीपल के वृक्ष के नीचे सूर्यास्त से पूर्व कड़वे तेल का दीपक प्रज्वलित करके शुद्ध दूध और धूप आदि अर्पित करना चाहिए। आप नीलम रत्न या उसका उपरत्न धारण कर सकते हैं, लेकिन अपनी जन्म कुंडली दिखाकर ही आप नीलम धारण करें। शनि यंत्र की अंगूठी धारण कर सकते हैं, शनि यंत्र के साथ में नीलम या उपरत्न नीली जड़वा करके लॉकेट के रूप में धारण कर सकते हैं। शनि पिरामिड या नवग्रह पिरामिड अपने शयन कक्ष में सोने की जगह के आसपास रखें, जिससे प्रतिकूलता का असर आपके दिमाग पर और आपके शरीर पर नहीं होगा। श्री दशरथ रचित शनि स्तोत्र का पाठ तो सर्वश्रेष्ठ है ही, और यदि वो नहीं कर पा सकते हैं तो नित्य शनि चालीसा या shani mantra का जाप करना चाहिए। तो shani mantra के जाप में एकाक्षरी मंत्र है ओम सम शनिश्चराय नमः। शनि के तांत्रिक मंत्र का जाप कर सकते हैं ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनये नमः।
Shani के गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं जो गायत्री उपासक है। ओम भग भवाय विद्महे मृत्यु पुरुषाय धीमहि तन्नो Shani ही प्रचोदयात। Shani दोष निवारण कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं, महामृत्युंजय कवच आप बना करके धारण कर सकते हैं, और या फिर नवग्रह दोष निवारण कवच। Shani दोष निवारण में नित्य शिवलिंग पर जल चढ़ाना, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी बहुत शुभ रहता है। इन उपायों में से यथासंभव जितना भी हो सके आपसे Shani शांति के उपाय जरूर करने चाहिए। अब आप लोगों के प्रश्न हैं कि इनमें से हम कोई उपाय नहीं कर सकते, और कौन से उपाय जो एकदम सस्ते भी हो, सरल भी हो, वो हम कर सकते हैं। तो इससे ज़्यादा सरल उपाय तो नहीं हो सकते। यदि आप मंत्र जाप नहीं कर सकते, यदि आप दान नहीं कर सकते, यदि आप भक्ति नहीं कर सकते, व्रत नहीं कर सकते, तो आप क्या कर सकते हैं? और उसके बाद में भी आपकी इच्छा ये है कि हमको Shani कोई प्रतिकूलता नहीं दे, तो सीधी सी यही बात है कि आप शरण में चले जाइए Shani की, जो वो करेंगे वो अपना आप कर लेंगे। मजाक का विषय नहीं है, लेकिन जो उपाय होते हैं, यदि आप किसी डॉक्टर के पास में जाएंगे और आप ये बोलेंगे दवाई मैं लूंगा नहीं, डॉक्टर के पास में मैं जाऊंगा नहीं, घरेलू उपचार में कुछ करूंगा नहीं, लेकिन ठीक मुझे होना है, तो आप कैसे ठीक हो सकते हैं? फिर तो जब समय आएगा तो ठीक हो जाएंगे। इस समय काल में जो ये Rashifal है, मार्गी Shani का Rashifal आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा पर आधारित है। लेकिन जब समस्याएं गंभीर हो, जब कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो, भविष्य में झांकना हो, तो ऐसी स्थिति में अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना जरूरी होता है। और इस समय आपकी कुंडली का विश्लेषण आपके लिए और ज़्यादा लाभदायक है, क्योंकि जो भी कुंडली विश्लेषण के लिए appointment बुक कर रहे हैं उन्हें हम अपनी तरफ से दीपावली पूजन कलश, लक्ष्मी विनायक कलश उपहार स्वरूप प्रदान कर रहे हैं। और साथ ही साथ जो राजयोग की कुंडली बनवा रहे हैं उन्हें भी हम अपनी तरफ से यही दीपावली पूजन कलश, लक्ष्मी विनायक कलश उपहार के स्वरूप भेज रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आपके लिए यह समय और ज़्यादा लाभदायक बना हुआ है। 11 अक्टूबर से मार्गी Shani तो लाभदायक है ही है, लेकिन ये स्थितियां और ज़्यादा आपके लिए लाभदायक बन सकती है जो मैंने आपको बतलाया है। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भगवान शनिदेव आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।